Good morning students, how are you बेटा। आज हिस्ट्री में बेटा लेसन एट संस्कृतियों का टकराव। सबसे पहले हम जानेंगे बेटा औद्योगिक क्रांति के ऊपर। औद्योगिक क्रांति क्या है बेटा? नई नई मशीनों का आविष्कार या नई नई प्रौद्योगिकी का आविष्कार क्या है? औद्योगिक क्रांति बेटा। औद्योगिक क्रांति की शुरुआत कब हुई? अठारहवीं शताब्दी में। अठारहवीं शताब्दी में सबसे पहले औद्योगिक क्रांति की शुरुआत कहाँ बेटा? ब्रिटेन। ब्रिटेन। औद्योगिक क्रांति ब्रिटेन में 1780 के दशक और 1850 के दशक के बीच उद्योग और अर्थव्यवस्था का जो रूपांतरण हुआ उसे प्रथम औद्योगिक क्रांति के नाम से जाना जाता है। या हम कह सकते हैं अठारहवीं शताब्दी के दौरान, अठारहवीं शताब्दी के दौरान जो नई नई मशीनों का आविष्कार हुआ जिसे हम औद्योगिक क्रांति के नाम से जानते हैं। औद्योगिक क्रांति के क्या परिणाम हुए बेटा? हम देखते हैं सबसे पहले नई मशीनों और तकनीकों का विकास हुआ। दूसरा हम देखते हैं हस्त शिल्प या हथकरघा उद्योगों की, की तुलना में भारी पैमाने पर माल के उत्पादन को संभव बनाया गया। भाप के इंजन के आविष्कार से ब्रिटेन के उद्योगों में एक नई क्रांति आ गई। जहाज़ों, रेलगाड़ियों द्वारा परिवहन की गति में अधिक तीव्र गति से वृद्धि हुई। औद्योगिकरण की वजह से लोग समृद्ध होने लगे, उनकी जीवन शैली में सुधार हुआ और उनमें काफ़ी परिवर्तन देखने को मिले। तो ये थे औद्योगिक क्रांति के परिणाम। औद्योगिक क्रांति की शब्द का जो है सबसे पहले प्रयोग हम देखते हैं बेटा। औद्योगिक क्रांति शब्द का प्रयोग यूरोपीय विद्वान जैसे फ्रांस में जर्जिस मिसले और जर्मनी में फ्राइडी फ्राइडिक जो है एजेलेस द्वारा किया गया। अंग्रेजी में इस शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम दार्शनिकों के द्वारा किया गया था। अगली बात आती है एस्ट्रोलेब। एस्ट्रोलेब क्या था भाई? एस्ट्रोलेब का आविष्कार किया गया था जिसने नाविकों को सामान्य दृष्टि से परे देखने में मदद की थी, उन्हें समुद्री खतरे से बचने में भी मदद की थी। टालेमी, टालेमी जो कि हम देखते हैं भूगोल के जो हैं आविष्कारक। टालेमी के भौगोलिक आविष्कार ने अक्षांशीय और अनुदैर्ध्य विस्तार के आधार पर स्थानों का पता लगाने में भी मदद की थी। आगे आते हैं तुपीनाम्बा। तुपीनाम्बा कौन था बेटा? दक्षिण अमेरिका के पूर्वी तट पर ब्राजील नामक पेड़ों के जंगलों में बसे हुए गांव में रहने वाले लोग क्या कहलाए? तुपीनाम्बा। ठीक है, अब हम जो है मध्य अमेरिका के कुछ सुसंगठित राज्यों के बारे में हम बात करेंगे, सभ्यता के बारे में बात करेंगे। देखो बेटा, इस चैप्टर की जो है तीन महत्वपूर्ण सभ्यता हैं, एजटेक सभ्यता, माया सभ्यता और इंका सभ्यता। इन्हीं तीनों सभ्यता पर यह चैप्टर जो है आगे चलेगा। ध्यान दें, सबसे पहले हम लेते हैं इनकी एजटेक सभ्यता के ऊपर। देखो बेटा, मैक्सिको की मध्य घाटी में निवास ग्रामीण आधार श्रेणीबद्ध जो है समाज था एजटेक सभ्यता में। कालमेकाक एक प्रकार से क्या था बेटा, जो कुलीन वर्ग के लोग हैं वो कालमेकाक में, और जो अन्य लोग हैं के जो बच्चे हैं वो तेपोकल्ली में पढ़ने के लिए जाते थे। चिनापा सरकंडे की चटाई से बनी कृत्रिम टापू है। तो ये कुछ एजटेक सभ्यता संबंधी बातें बताई मैंने। माया सभ्यता से संबंधित बातें अगर बात लें तो उन्नतशील खेती के तरीके के आधार पर वहाँ पर जो है माया सभ्यता में मक्के की खेती की जाती थी और संस्कृति, वास्तुकला, खगोल, गणित, चित्रात्मक लिपि आदि का विकास हो चुका था। और इंका सभ्यता की अगर हम बात करें तो उनकी जो है मुख्य कृषि व्यवसाय मुख्य कृषि था और मक्का और आलू की खेती करते थे। जबकि हम देखते हैं साम्राज्य वो केंद्रीकृत था, पिरामिड नुमा का जो ढांचा और यहाँ तक कि वहाँ की भाषा जो क्वेचुआ और जो है भवन निर्माता में दक्ष थे वे लोग। अब इसी से संबंधित जो है बातें आपसे एक एक नंबर में पूछी जा सकती है। जैसे आपसे ये पूछ लिया जाए कि कुलीन वर्ग के जो बच्चे हैं वो किसमें जाते थे? केल में का, काल में काक में। जबकि अन्य जो है सामान्य वर्ग के बच्चे को कहाँ जाते थे? तेप्पोकल्ली में। जबकि यदि हम बात करें कि जो माया सभ्यता की मुख्य खेती क्या थी? मक्का। और इंका सभ्यता की मुख्य खेती क्या थी? मक्का और आलू। जबकि इंका सभ्यता में जो है भाषा कौन सी थी? कवेचुआ। ये बातें नोट करनी है बेटा। अब हम जो बात करेंगे बारी बारी इन सभ्यताओं की जो है विशेषताओं के ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले लेते हैं हम किसके ऊपर बेटा? एजटेक सभ्यता के ऊपर। देखो बेटा, एजटेक सभ्यता के अगर हम उदय की बात करें, कौन सी शताब्दी में इसके जो है विस्तार हुआ? बारहवीं शताब्दी में। उत्तर से मैक्सिको की केंद्रीय घाटी में चले गए थे। एजटेक समाज जो है किस अनुरूप था? पदानुक्रम, पदानुक्रम था भाई, मतलब ऊपर से लेकर नीचे तक जो है समाज बटा हुआ था।
नोबिलिटी में पुजारी और अन्य उच्च सामाजिक समूह शामिल थे। तो पहली बात यहाँ पर क्या है, ये विशेषता में एज़टेक सभ्यता है, उसका उदय जो है बारहवीं शताब्दी में हुआ और एज़टेक सभ्यता जो समाज है वो एक प्रकार से पदानुक्रम था, ऊपर से लेकर नीचे तक बटा हुआ था, ये बात याद रखनी है आपने। नेक्स्ट, एज़टेक सब ने लेक लीड मैक्सिको में चिन चिनपस कृत्रिम द्वीप बनाए, जिसमें विशाल ईख मटके बुनाई और मिट्टी और पौधों के साथ कवर किए गए थे। उन्होंने मकई, सेम, कद्दू, आलू आदि खेती की। भूमि पर व्यक्तियों का जो नहीं बल्कि कुलों का स्वामित्व था। अब देखो दूसरी बात क्या बताई एज़टेक सभ्यता में। एज़टेक सभ्यता का मुख्य व्यवसाय कृषि था और वो किस प्रकार खेती करते थे आप बता सकते हैं। मकई, सेम, कद्दू और आलू की खेती करते थे, ये बता देंगे आप, ठीक है। और एज़टेक सभ्यता में भूमि पर व्यक्तियों का नहीं बल्कि किसको अधिकार था, कुलों का स्वामित्व मतलब, ठीक है, ये बात नोट करेंगे। नेक्स्ट अगली विशेषता लें, किसानों ने कुलीनता के स्वामित्व वाली भूमि में काम किया। एज़टेक ने सुनिश्चित किया कि सभी बच्चे स्कूल जाएं। तो यहाँ पर देखने को मिलता है कि एज़टेक सभ्यता में किसानों ने किसकी स्वामित्व को जो है भूमिका पर काम किया, कुलीनता मतलब कुलीन वर्ग के अधीन रहकर काम किया। और एज़टेक जो सभ्यता का मानना था कि सभी बच्चे स्कूल जाएं, इस प्रकार की विचारधारा थी उनकी। एज़टेक ने एक बहुत विशाल साम्राज्य की स्थापना भी की थी जो दो लाख वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में फैला हुआ था। मतलब इसका जो साम्राज्य काफ़ी विस्तृत था, काफ़ी फैला हुआ था। एज़टेक शासकों ने सर्वोच्च शक्तियों का आनंद लिया। एज़टेक महिलाओं को समाज में विशेष दर्जा दिया गया था, मतलब महिलाओं को भी मतलब समान भागीदारी होती थी, मतलब उनका महत्व बढ़ा भी महिलाओं का। चिनापा, चिनापा सरकंडे की बहुत बड़ी चटाई बुनकर और उन्हें मिट्टी तथा पत्तों से ढककर मैक्सिको झील में कृत्रिम टापू बनाए गए थे। ये एक प्रकार से एज़टेक सभ्यता की मुख्य विशेषता मानी जाती है। मतलब एज़टेक सभ्यता में क्या देखने को मिलते हैं, कृत्रिम टापू देखने को मिलते हैं। अब हम बात करेंगे इसके ऊपर, इंका सभ्यता के ऊपर। देखो बेटा, इंका सभ्यता इसकी शुरुआत तो कब मानी जाती है, इसकी शुरुआत भी बारहवीं शताब्दी के दौरान मानी जाती है।
पहले इंका मेनको केपेक ने कुज़्को में अपनी राजधानी स्थापित की थी। मतलब हम देखते हैं इंका ने कौन सी? कुज़्को में अपनी राजधानी, कुज़्को को अपनी राजधानी बनाया। इंका समाज कई वर्गों में विभाजित था। ऊपरी दो वर्गों ने विशेष सुविधाओं का आनंद लिया, जबकि दास न्यूनतम स्तर पर खड़ा था और बुरी तरह से व्यवहार किया जाता था। कहने का तात्पर्य क्या हुआ बेटा, दासों की स्थिति अत्यंत दयनीय थी। इंका सभ्यता में जो समाज है वो वर्गों में बटा हुआ था। दो उच्च वर्ग है, उनको विशेष सुविधा प्राप्त होती थी, उनको अच्छा जो है मतलब सुविधा देते हुए आनंद जीवन जीते थे वे। जबकि जो निम्न स्तर का जो वर्ग था वो क्या था, दास था। और दासों की स्थिति अत्यंत दयनीय थी, दयनीय थी। उनके ऊपर जो बुरी तरह जो व्यवहार किया जाता था, मतलब उनकी स्थिति पशुओं से बदतर थी। इंका समाज में महिलाओं को सम्मान दिया जाता था, जबकि हमने पहले एजटेक सभ्यता पढ़ी तो उसमें भी महिलाओं को जो है अच्छा दर्जा दिया जाता था, सम्मान, सम्मान दिया जाता था। इसी प्रकार इंका सभ्यता में भी जो है महिलाओं को सम्मान दिया जाता था। इंका समाज ने शिक्षा पर विशेष जोर दिया भाई। इंका समाज में पुरुषों को सैन्य और पुरोहित प्रशिक्षण दिया गया था। मतलब यहाँ तक कि इंका समाज में जो पुरुष होते थे उनको प्राय जो सेना में भर्ती किया जाता था, प्रशिक्षण दिया जाता था, पुरोहित पुरोहित प्रशिक्षण दिया गया था, मतलब सैन्य और जो पुरोहित प्रशिक्षण दिया गया था। इनका लोगों को एक ईमानदारी और पवित्र जीवन शैली जीने के लिए प्रेरित किया जाता था। तो ये बातें क्या थी इंका सभ्यता से संबंधित। अब अगली बात आती है माया। माया सभ्यता एक महत्वपूर्ण मैक्सिकन सभ्यता मानी जाती है। यह सभ्यता कब हुई? पंद्रह सौ ईसा पूर्व जो है आस्तम में आई माया सभ्यता। माया सभ्यता 300 से 900 ईसा पूर्व के बीच की अवधि के दौरान अपनी चरम पर पहुँची। माया सभ्यता में महत्वपूर्ण केंद्र मैक्सिको, होंडुरास व अल सल्वाडोर थे। अगली बात करते हैं हम खोज यात्राओं के परिणाम के ऊपर। अमेरिकी महाद्वीप की खोज हुई, जिसके कारण जो विश्वव्यापी व्यापार को प्रोत्साहन मिला। अमेरिका की खोज कब? चौदह सौ बानवे में किसके द्वारा? कोलंबस के द्वारा की गई थी।
बाहर जाने भारत जाने के एक नवीन मार्ग की खोज हुई। यूरोप के अनेक देश इंग्लैंड, फ्रांस, स्पेन, पुर्तगाल आदि उपनिवेश बना बनाने और साम्राज्य स्थापित करने के लिए प्रतिस्पर्धा हुई। यहाँ तक कि अगर भारत की खोज लें तो चौदह सौ अठानवे में वास्को डी गामा के द्वारा की गई थी। अमेरिका में यूरोपीय जो सभ्यता फैलने लगी तथा ईसाई धर्म के प्रचार में वृद्धि हुई। उपनिवेशीकरण और दास व्यापार। अमेरिका के मूल निवासियों को गुलाम बनाकर खानों, बागानों और कारखानों में काम लिया जाने लगा। इसके साथ साथ वहाँ उत्पादन की पूंजीवादी प्रणाली का प्रादुर्भाव हुआ। नई नई आर्थिक गतिविधियों और जोरों से शुरू हो गई थी। जंगलों की सफ़ाई करके प्राप्त भूमि पर पशुपालन किया जाने लगा। सभी कामों के लिए सस्ते श्रम की मांग होने लगी। अब बेटा हम बात करेंगे अरावक जय सभ्यता के ऊपर। अरावक सभ्यता। अरावक सभ्यता पर निबंध लिखें या लेख लिखें। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, अरावक कबीले कहाँ से आए थे बेटा? वेनेजुएला। वेन जुलन सॉरी वेनेजुएलन से आए थे। उनके द्वारा बोले जाने वाली भाषा के आधार पर, उनके द्वारा बोले जाने वाली भाषा के आधार पर उन्हें क्या नाम दिया गया बेटा? अरावक कहा गया। ठीक है बेटा। अरावक लोग बहुत ही जो है किस प्रकार के थे? भद्दर, भद्दर एवं सज्जन थे। भद्दर एवं सज्जन थे। वे युद्धों की अपेक्षा व्यापार और आपसी मेल जोल में विश्वास रखते थे। समाज के लोग मतलब जो है प्रत्येक समाज के लोग समूह एक छोटे से राज्य की तरह था। उसके नेता को कैसिक कहा जाता था। वह एक से अधिक स्त्रियों के साथ विवाह कर सकता था। यहाँ तक कि हम देखते हैं अधिकतर पुरुषों के पास दो या दो से अधिक जब पत्नियाँ होती थी, उनमें कुछ सीमा तक दास प्रथा भी प्रचलित थी। मतलब अरावक सभ्यता में दास प्रथा का भी प्रचलन था। दास प्रथा का भी क्या था? प्रचलन था बेटा।
अगली बात लें, अरावक जब पुरुष नंगे रहते थे, परंतु स्त्रियाँ कई बार छोटे छोटे लहंगे पहनती थी। पुरुष और स्त्रियाँ दोनों अपने शरीर की सुंदरता के लिए रंगों का प्रयोग भी करते थे। अरावक मांस में मछली का सेवन करते थे, यहाँ तक कि मांसाहारी थे। अरावक लोग क्या थे? मांसाहारी। हेलो, मांसाहारी मतलब में जैसे कि हम देखते हैं मछली का, ठीक है, सेवन करते थे। इसके साथ साथ वे अरावक लोग जो हैं, क्या मतलब हम देखते हैं कि अरावक लोग बहुत ही से देवी देवताओं की पूजा करते थे। उनके देवताओं को सेमिस कहा जाता था। क्या कहा जाता था? सेमिस। सेमिस कहा जाता था। वे लोग धार्मिक उत्सवों के समय पक्षियों के परों से बने हुए विशेष प्रकार के वस्त्र धारण करते थे। इन वस्त्रों पर रंग होता था। वे घुटनों तथा टांगों के नीचे के भाग को सीपियों से ढकते थे। इसके बाद में हम देखते हैं अरावकों के पास घोड़ों, बैलों और खच्चरों जैसे पशु नहीं होते थे जिन पर वे सवारी कर सकते थे या उनसे कोई दूसरा काम ले सकते थे, परंतु उनके नियम और समुद्र के यातायात के साधन विकसित थे। वे पतली नावों की सहायता से समुद्र तथा नदियों को पार करते थे। यहाँ तक कि ये माना जाता है कि अरावक लोग बेटा क्या थे? शांति प्रिय थे बेटा। अरावक लोग शांति प्रिय थे, परंतु उनको अपनी रक्षा के लिए कैरिबियन कैरिबियन के कैरीब लोगों से युद्ध करना पड़ता था। अरावक के पास अपनी सुरक्षा के लिए कुछ शस्त्र होते थे। वे तीर कमान चलाते थे तथा तीरों को की नोक पर एक प्रकार का विष का भी इस्तेमाल करते थे। आरंभ में अरावक स्पेनियों की सोने की खोज करने में सहायता करते थे, परंतु जब स्पेनी उन पर अत्याचार करने लगे तो वे उनके साथ लड़ने को तैयार हो गए। इससे अरावकों के लिए भयानक परिणाम निकले। अरावकों के स्पेनियों के साथ 25 वर्ष के संपर्क के काल में उनका और उनकी सभ्यता का नाश हो गया। निसंदेह हम कह सकते हैं अरावक लोग जो हैं एक प्रकार से जो हैं मतलब शांतिप्रिय थे, ठीक है। तो इस प्रकार से बेटा अरावक लोगों का 25 वर्ष के पश्चात एक प्रकार से जो है नाश हो गया और यह अरावकों के लिए क्या दुखद जैसा समाचार था बेटा, ठीक है। अगली बात लेते हैं हम इसके ऊपर, किसके ऊपर? पिजोरो, पिजारो कौन था?
पिजारो कौन था और इंका लोगों पर जो है टिप्पणी कीजिए। तो देखो बेटा, सबसे पहले हम लेते हैं पिजारो गरीब और अनपढ़ व्यक्ति था। पिजारो एक गरीब व अनपढ़ व्यक्ति था। अनपढ़ व्यक्ति था। वह सेना में भर्ती होकर सन 1502, कब? 1502 में बेटा कहाँ पहुँचा? कैरिबियन जो है द्वीप समूह में आया। उसने कहानियों के माध्यम से इंका राज्य के बारे में सुना था कि चांदी और सोने के देश हैं। उसके द्वारा प्रशांत से वहाँ जाने के लिए कई बार प्रयास भी किया। एक बार जब वह अपनी यात्रा से स्पेन घर लौटा तो वह स्पेन के राजा से मिलने गया। इस मुलाकात के दौरान उसने राजा को इंका के कारीगरों द्वारा निर्मित सोने के सुंदर सुंदर मर्तबान दिखाए, जिसके कारण राजा के मन में लालच जागा और उसने पिजारो से वह वादा किया कि यदि वह इंका साम्राज्य की सॉरी को जीत लेगा तो उसे वहाँ का राज्यपाल या गवर्नर बना दिया जाएगा। पिजारो ने कोर्टेस का तरीका अपनाने की योजना बनाई, लेकिन जब उसने इंका साम्राज्य की भिन्न स्थिति देखी तो वह दुखी हो उठा। सन 1532 ईस्वी में एक गृह युद्ध के पश्चात इंका साम्राज्य की बागडोर स्वयं संभाल ली। तभी वहाँ के परिदृश्य में पिजोरा ने प्रवेश किया और उसने जाल बिछाकर राजा को अपना बंदी बना लिया। राजा ने स्वयं को आज़ाद कराने के लिए फिरौती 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 के रूप में एक कमरा भर सोना देने का प्रस्ताव किया, परंतु पिजोरा ने अपना वचन पूरा नहीं किया और वह राजा को मरवा दिया। उसके जो हैं सैनिकों द्वारा भयंकर नरसंहार व धन की लूटपाट के बाद इनका साम्राज्य पर जो है कब्जा कर लिया। अंत में स्पेन वासियों ने वहाँ के स्थानीय लोगों को अपना गुलाम बनाया, बना लिया और उन्हें सोने चांदी की खानों में काम करने पर विवश कर दिया। तो यदि आपसे ये पूछा जाए पिजोरा कौन था, पिजोरा और इनका लोगों पर टिप्पणी करें तो ये आप बताएँगे, ठीक है। अब लेते हैं बेटा माया सभ्यता की कुछ उपलब्धियों के बारे में और जान लेते हैं। माया सभ्यता की उपलब्धियाँ।
देखो बेटा, हम सबसे पहले लेते हैं जो मैक्सिको की माया संस्कृति ने ग्यारहवीं शताब्दी से चौदहवीं शताब्दी के दौरान जो है विकास किया। कौन सी शताब्दी से? ग्यारहवीं शताब्दी से लेकर चौदहवीं शताब्दी तक विकास किया। और हम देखते हैं कि सोलहवीं शताब्दी में माया लोगों के पास राजनीतिक शक्ति एज़टेक लोगों की तुलना में कम थी। तो माया सभ्यता लोगों की महत्वपूर्ण उपलब्धियाँ इस प्रकार सबसे पहले लेते हैं हम गणित के क्षेत्र में। गणित का ज्ञान, गणित का ज्ञान, गणित का ज्ञान में अगर बात करें तो माया सभ्यता के लोगों को गणित का ज्ञान था बेटा। उनके पास सुनने के लिए भी एक विशेष प्रतीक चिन्ह था, तो मतलब सुनने का ज्ञान प्राप्त था उन्हें भाई, सुनने का उन्हें ज्ञान प्राप्त था। नेक्स्ट, पूर्ण पंचांग के बारे में। पूर्ण पंचांग, पूर्ण पंचांग माया पंचांग सूर्य की गति के आधार पर बना हुआ था। इसके वर्ष में तीन सौ पैंसठ दिन, इसके वर्ष में कितने दिन? तीन सौ पैंसठ दिन होते थे। इस पंचांग में प्रत्येक, प्रत्येक वर्ष कितना महीने का भाई? अठारह मास का होता था। प्रत्येक वर्ष कितना महीने का? अठारह मास का होता था। और प्रत्येक मास में कितने दिन? बीस दिन होते थे। पाँच दिनों को प्राय अशुभ माना जाता था। ठीक है भाई, ये पूर्ण पंचांग होता था माया सभ्यता का। अब अगली बात आती है कृषि के ऊपर। कृषि, माया सभ्यता पूर्ण रूप से कृषि पर निर्भर थे। यहाँ के लोगों की मुख्य जो फसल क्या थे? मक्का या मक्की कह सकते हैं, मक्का। ठीक है, मुख्य फसल मक्का था बेटा। ठीक है, और अगली बात आती है कागज का प्रयोग। कागज का प्रयोग माया सभ्यता के लोगों ने लेखन के लिए भोजपत्रों भाई, लेखन के लिए किसका प्रयोग किया जाता था? भोजपत्रों का प्रयोग किया जाता था। भोजपत्र या ताड़पत्रों पर, जैसे पांडुलिपि पर मतलब सरकंडे की कलम के माध्यम से लिखा जाता था। ठीक है, तो ये क्या थी? माया सभ्यता की कुछ उपलब्धियां थी, या हम कह सकते हैं माया सभ्यता की विशेषता बताएं तो भी आप ये स्टेप लिख सकते हैं। तो बेटा इस वीडियो के माध्यम से जो जो टॉपिक मैंने आपको समझाए, I hope आपके समझ में आ गए होंगे। इन सभी टॉपिक से संबंधित जो क्वेश्चन बनते हैं वो अपने फेयर नोट में राइट करेंगे एंड लर्न करेंगे। Okay, nice talking to you बेटा, thank you.